नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। Kashmir में आजकल प्राचीन मंदिरों के जीर्णोद्धार अथवा उनके पुनर्निर्माण का काम तेजी से चल रहा है। खास बात यह है कि इस काम में कश्मीरी मुस्लिमों का भी बढ़ चढ़कर सहयोग मिल रहा है। इसी कड़ी में Pulwama जिले के नवदल गांव में 30 सालों के इंतजार के बाद पौराणिक शिव मंदिर की चारदीवारी और यात्री निवास के निर्माण का काम शुरू हो गया है। बताया जा रहा है कि इस निर्माण कार्य में आसपास के 11 गांवों के लोगों की ओर से सहयोग किया जा रहा है। हाल ही में नवदल त्राल समिति की ओर से भूमि पूजन कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें कश्मीरी पंडितों के साथ ही स्थानीय लोगों ने भी बड़ी संख्या में भाग लिया। बताया जा रहा है कि पाटली गंगा के नाम से भी जाने जाने वाले इस पवित्र मंदिर में नवदल भवन का निर्माण कराया जाएगा। हम आपको बता दें कि मान्यता है कि इस प्राचीन मंदिर में सफेद शिवलिंग के रूप में भगवान भोलेनाथ विराजमान हैं। बताया जा रहा है कि त्राल प्रशासन द्वारा Amarnath Yatra से लौट रहे श्रद्धालुओं के लिए इस तीर्थ स्थल पर सभी व्यवस्थाएं की जाएंगी। दरअसल इस शिव मंदिर की गाथा Amarnath Yatra से भी जुड़ी हुई है और माना जाता है कि अमरनाथ मंदिर में पूजा अर्चना के बाद वहां से जो छड़ी चलती है उसके साथ जब तक यहां आकर विसर्जन नहीं किया जाता तब तक Amarnath Yatra संपन्न नहीं होती। इसलिए मंदिर और श्राइन प्रबंधक समिति त्राल अवंतीपुरा के अध्यक्ष डॉक्टर रमेश भट्ट ने उपराज्यपाल मनोज सिन्हा से अपील की है कि वह इस तीर्थ स्थल को भारतीय तीर्थ पर्यटन के मानचित्र पर लाएं और इस पवित्र तीर्थ स्थल की प्राचीन महिमा का प्रचार किया जाए और यहां मौजूद 9 झरनों को ठीक कराने में सहयोग किया जाए। Prabhasakshi संवाददाता ने इस मंदिर में चल रहे निर्माण कार्य का जायजा लिया और प्रोजेक्ट मैनेजर दीपक राजदान से बात कर इस परियोजना की जानकारी ली। आइए देखते हैं यह खास रिपोर्ट।
मेरा नाम दीपक राजदान है। मैं इस प्रोजेक्ट का प्रोजेक्ट हेड हूँ और इस प्रोजेक्ट को असली टेक ऑफ कर रही है टीएसपीसी और उसके प्रेसिडेंट है हमारे डॉक्टर रमेश भट्ट और संजय रैना जी हैं जो इस Nowdal Shrine के प्रेसिडेंट हैं और वीर जी रैना है जो इसके जनरल सेक्रेटरी है। ये जो रिलीजियस प्लेस है इसको नवदल तीर्थ स्थल के नाम से जाना जाता है और ये आज का नहीं है, ये काफ़ी पुराना है, यहाँ पे काफ़ी डिकेड से यहाँ पे है ये। तो जो हमारे बड़े बुज़ुर्ग थे वो यहाँ पे आते थे, पूजा करते थे और ये तब इस स्थिति में नहीं था। ये जो शिवलिंग आप देख रहे हैं ये इस चिनार के तलवटे में था। तो वक्त को जब वक्त गुजर गया तो इसको फिर यहाँ पे पुटअप किया गया। तो लेकिन इसमें एक सेंसिटिविटी है, इस शिवलिंग का आपको नीचे बॉटम नहीं मिलेगा, ये कितना अंदर है nobody can knows in this world. तो यहाँ पे लोकल्स भी इसकी आस्था रखते हैं, वो आते हैं, उनको मान्यता है इसमें। तो ये एक्चुअली जो ये Nowdal Shrine है ये रिलेटेड अमरनाथ श्राइन के साथ है, Amarnath Yatra जी के साथ श्राइन के साथ रिलेटेड है। यहाँ माना गया है कि जब वहाँ पे पूजा अर्चना होती है, जब वहाँ पे Amarnath Yatra की छड़ी चलती है, जब वो वहाँ से वापसी में यहाँ पे विसर्जन नहीं करेंगे, विसर्जन तक वो उनकी Amarnath Yatra कंप्लीट नहीं होती है। ये इसकी मान्यता है सर। बिल्कुल इसको सर कंस्ट्रक्शन हेल्प करने में हमारी एक ऑर्गेनाइजेशन है जम्मू में जिसका नाम टीएसपीसी है और नवदल तीर्थ स्थान के लोग हैं जो 11 गांवों से रिलेटेड है। 11 villages are related to this shrine, जिन्होंने अपने कंट्रीब्यूशन से इसको अभी तक कंस्ट्रक्शन का फंडिंग कर रहे हैं। ये जम्मू से सारा आता है और इसमें हमारा पर्सनल पॉकेट इन्वॉल्व है। No government agency will forward till this time कि जो अभी तक आए कोई हमें गवर्नमेंट की संस्था या वो बोले कि हम आपको फंडिंग करें, हम आपको कुछ पैसे देते हैं या 10 लाख या 50 लाख, कोई ऐसा गवर्नमेंट का कोई भी एग्जीक्यूटिव मेंबर या उनका कोई रिप्रेजेंटेटिव यहाँ तक नहीं आया कि वो हमें कहे कि सर हम गवर्नमेंट से आए हैं तो हम आपको कोई हेल्प करेंगे। Nobody can come sir. Sir on this contestant of brotherhood, जो हमारा भाईचारा है वो सदियों से चला आ रहा है। बत्तीस साल के बाद पहली बार यहाँ नवदल में पिछले संडे यहाँ पे हर बार पूजा होती है, हर बार कश्मीरी पंडित आते हैं यहाँ पे पूजा अर्चना करते हैं, लेकिन कश्मीरी मुसलमानों के बगैर ये पॉसिबल नहीं है। ये लोकल्स हमेशा उनको साथ बसाथ शाना बशाना काम करते हैं, चाहे कोई भी मौसम हो, बारिश हो, बर्फ़बारी हो, धूप हो, ये उनके साथ खड़े रहते हैं। तो विदाउट लोकल्स के सिवा हम नहीं मानते हैं कि ये पॉसिबल है। इनकी खुद भी यहाँ पे रिलीजियस आस्था है कि ये जो श्राइन है ये उसको मानते हैं। और अभी रिसेंटली संडे को जो एक डेलीगेशन आया था जम्मू से, पंद्रह मेंबर का डेलीगेशन आया था, उन्होंने यहाँ पे पूजा अर्चना की। और जो ये आप हवन कुंड देख रहे हैं या यहाँ के जो भी एंटायर आप विंस्टी में जो आप कंस्ट्रक्शन का एरिया देख रहे हैं, इसमें हमारे मुसलमान भाई साथ बसाथ शाना बशाना काम कर रहे हैं। मेरे साथ सवेरे नौ बजे से लेकर रात के ग्यारह बजे बज जाएंगे तो ये हमारे साथ खड़े रहते हैं। और ये एक मैसेज मैं देना चाहता हूँ, चाहे इस गांव में, चाहे जितने भी कश्मीर के रिलीजियस प्लेसेस है और भाईचारा खासकर ब्रदरहुड, ना ये कटेगा ना ये डूबेगा। हमारे साथ भाईचारा था, रहेगा और मरते दम तक रहेगा।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।